कि हैलो दोस्तों आप सब कैसे हैं असा है कि उपर वाले की दिया से खुसर मस्त है बहुत दीन के बाद और एक नया video में आप सब तो आज आपको दिखाएंगे हम रिपेर सर्विस के लिए आया हुआ है कि मसीन है जो आप देखिए डिप्रेंट टाइप का है कौनसा मोडल का है वीडियो बने रहे आपको सर्विस भी करके दिखाएंगे पूरी वीडियो बने रहे यह देखिए दोस्तों इसका मॉडल नंबर है 735 है दो पिस 835 एक पिस यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको खास मक्सब यह वीडियो का जो इसमें 735 दोनों एमपी है साथ सो पैटिस हैंती दोनों मॉडल है उपर से बड़ी में सेम टो सेम है लेकिन अंदर में पीसी भी अभी नया मॉडल का पीसी भी इस टाइप का आता है देखिए मास पैडिस में सब्री एक यह जगह है इसको बताएंगे आपको क्या फाइदा नया पीसी बी में क्या डि सुनों सही अपने अपने जगह में लेकिन इससे बढ़िया आपका यह वाला अभी आरा है क्योंकि इसमें जो है आपको रिवर्स पोलरटी देखने को मिलता है पलस यहां पर जो है मास्वेट ड्राइवर ट्रांसफर्मर भी मिल जाता है जिससे की मास्वेट बहुत कम उड में देख सकते हैं लेकिन उपर से आपको पहचान में आएगा वैसे भी आप फिलाल इंपोर्ट किया हुआ अगर समाल लेते हैं तो यहीं मिलेगा पहले का मोडल जो इस्टोक है पहले का जो पहले आता था इस टाइप का देखिए इसमें रिवर्स प्लाइटी वगेरा कुछ नहीं है सिंपल एक फ्यूज दिया हुआ रहता है उल्टाइप का तो यहां पर अगर उल्टा लगाते भी हैं तो फ्यूज उड़ा तो ठीक है नहीं तो आपका मसीन आपका डेमेज हो जाएगा मॉस्पेट उड़ जाएगा कट सकता है और नया मॉडल में यह आपको मिलता है इसे ही लेकिन यहां देखिया मॉस्पेट दोनों दो दो चार है स्वीचिंग बल्टेज बनाने के लिए यहां भी दो दो चार यूज हुआ है इसमें ड्रिवस पॉलर्टी एड़ किया और यहां पर जो है सेमें लगबख ट्रास फर्मर का थोड़ा साइस कें अंतर है यहां देखिया थोड़ा-sword 2009 होग में हैं यह अपको थ्रतिनाइन होगा इस एक होगा और यहां देख सकते हैं हैं यहैं आप का मोडल्य 08 25 canrows अंटीम land 29 का ही है इसमें भी है यह सैम ट्रास्फर्मर है यहां भी देख सकते हैं सेम ट्रास्फर्मर लेकिन यहां वेलु वगेड़ा थुदवा लग है कैपेशिटर बड़ी पालगा वाउए c debates बाउगे अपने आपका फ्यूज लगा हुआ इन्होंने गर उल्टा लगाते हैं फ्यूज कट सकता है फ्यूज ना कटे तो मसीन खराब हो सकती है इंडक्टर भी एकदम सेम टू सेम है और और मॉस्पेट सिर्फ 835 में अधिक लगा हुआ है दो दो चार एक साइड मतलब आड मॉस्पेट जो है बोल्टेज वनाने का काम करता है जिससे की थोड़ा सा आपका आपको ज्यादा देखने को मिलेगा आठ 735 से ठीक है लेकिन थोड़ा अपडेट करना चाहिए 835 क्योंकि पैसा भी अधिक लगता है और मतलब यहां रिवस प्लेटी वगेरा आपको देखने को नहीं मिल रहा है मान लेजे कभी कभार हड़ बड़ी जल्दवाजी में आप उल्टा लगा भी देजेगा तो मसीन कराब उने का चांस बना रहता है और जाकि वे इसमें भी सिंगल वा इसमें नहीं रहता है यह वीडियो में और आपको दिखाएंगे यह जारे रिपेर करके और किस तरह इसका आउटपुट है वो भी दिखाएंगे यह देख सी देखिये दोस्तों अभी रिपेर होके जो है यह तीनों मसीन कंप्लीट हो गई है ओके होगी है किसी में मास्पे द्राइवर प्लस ट्रांसफर्मर भी बैंडिंग हुआ इसमें और इसमें मास्पेट जला हुआ था वह हमने रिप्लेस कर दिया है सब मसीन ओके हो गया है अपने अपने जगह में तो देखिए हम टोईजर की सयाता से यहां स्टार्ट पॉइंट में करते हैं तो देखिए म मसीन आपका ओन हो रहा है उदर देखिए तीन ट्यूब लगा हुआ है बड़ा लेते हैं इसका आउट्पूट फूल आउट्पूट देखने के लिए देखिए इसका फूल आउट्पूट 835 का आउट्पूट देख लिजिए आप बड़िया है देख सकते हैं अभी हम दिखाते हैं आपको 735 का यह देखिए 735 मैंने नया वाला लगाया है अभी और मैं स्कोन कर रहा हूं टोईजर की सहाता से देखिए इसका आउट्पूट कम है 835 से जबकि यहां नौब को मैंने फूल कर रखा है और इसको हाई लो नहीं यह टाइमर और आप सुईच है इसमें नया मुडल में देख सकते हैं अब अधर बत्ती जल रहा है ओके हो गया है बिल्कुल यह है दोस्तो तीसरा वला देख सकते हैं अभी बैटरी पर हम लगा दिये हैं देखे अगर देखे मसीन बिल्कुल फर्किंग एया है उक टेशन में चल रहा है इसको बढ़ा देते हैं पर कि शॉता अब्स पूट बढ़िया है तो निउ मॉडल से थोड़ा अच्छा है निउ मॉडल में थोड़ा सा कम आउट पूट मेरे को लग रहा है बढ़िया है अब देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों इसी तरह का इलेक्टोनिक्स से रिलेटर वीडियो देखने के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद